हेलो दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपको रिको मशीन के बारे में बताने जा रहा हूँ। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको रिको की मशीन के बारे में भी इंफॉर्मेशन मिलेगी। अभी तक तो मैं कैनन का ही बना रहा था, मगर बीच बीच में मैं अब रिको का वीडियो भी डालता रहूँगा, ठीक है। तो आज की वीडियो में कैसे कोड लगाते हैं वो मैं बता रहा हूँ। तो बेसिक मशीनों में मैं वीडियो शुरू करता हूँ और आपके सामने ये जो मेरा रिको का मॉडल है ये टू थाउजेंड वन एल है। तो ये टू थाउजेंड वन एल और टू थाउजेंड एस पी वगैरह में कैसे कोड लगता है उसके बारे में बता रहा हूँ। तो इसमें देखिए अभी प्रेजेंट टाइम में ये देखिए स्क्रीन पे कोड लगा हुआ, तो बिना कोड के मैं इसमें फ़ोटोकॉपी नहीं कर सकता, ठीक है। तो इसको हटाने या लगाने के लिए यूज़र टूल ये बटन है, ये देखिए ऊपर राइट साइड में जिसमें मैं प्रेस कर रहा हूँ, इसको दबाना है आपको। फिर आपको एरो की मदद से सबसे नीचे जाना है आपको। ये सबसे नीचे नहीं, ये क्या सॉरी क्या बोलते हैं, सिस्टम सेटिंग में ही जाना है। ये दोबारा आ गया सिस्टम सेटिंग, ठीक है। इस सिस्टम सेटिंग को आप सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। ओके प्रेस करेंगे, ठीक है। ओके प्रेस करने के बाद आपको जाना है एडमिनिस्ट्रेटर टूल में, ठीक है। तो ये एरो से आप एडमिनिस्ट्रेटर टूल सर्च करेंगे, ठीक है। ये एडमिनिस्ट्रेटर टूल हो गया, इसको ओके करेंगे। इसमें आपको जाना है सबसे नीचे, ये देखिए आ रहा है प्रोग्राम चेंज यूज़र कोड, ठीक है। इसको जाना है और ओके कर देना है। इसमें आपको प्रोग्राम मिलेगा, चेंज मिलेगा, डिलीट मिलेगा। डिलीट करेंगे तो जितने भी यूज़र होंगे वो डिलीट हो जाएंगे। प्रोग्राम में नया कोड बना सकते हैं, चेंज में पासवर्ड चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं डिलीट करता हूँ। पर यूज़र करेंगे तो एक एक करके डिलीट कर सकते हैं। आल करना है तो नीचे जाइए, आल यूज़र कोड सिलेक्ट करिए और जो यस के नीचे ये बटन है, देखिए ये दो बटन जो हैं इसका ही यूज़ करना है, इसकी ज़रूरत नहीं है आपको, ठीक है। तो इसके नीचे हम यस कर देंगे और ये देखिए डिलीट हो जाएगा, ठीक है। तो इस ऑप्शन में आके आप नया कोड प्रोग्राम से लगा सकते हैं, चेंज से पासवर्ड चेंज कर सकते हैं और डिलीट से डिलीट कर सकते हैं। इसको करने के बाद आप स्कैप करके बाहर आ जाइए, ठीक है। अब देखिए वैसे भी अब यहाँ कोड नहीं मांग रहा, बट मैं एक बार आपको मशीन को बंद करके फिर से चालू करके दिखाता हूँ, ठीक है। मशीन ऑफ कर दे रहा हूँ और अब देखिए मैं मशीन को ऑन कर रहा हूँ, ठीक है। तो मेरी मशीन ऑन हो रही है और ऑन होने के बाद देखेंगे कि आपको इस पर कोई कोड नहीं लगा हुआ आएगा, ठीक है। मशीन आप ऐसे ही ऑपरेट कर सकते हैं, देखिए, ठीक है। इस तरह से आप कोड हटा सकते हैं। देखिए कुछ भी आप प्रेस करें सीधा प्रेस हो जाएगा, स्टार्ट करेंगे और कॉपी आ जाएगा, ठीक है। ये जो रेड कलर का सिंबल दिखाई दे रहा है मशीन के डिस्प्ले पे, ये पेपर का है, ठीक है। पेपर का है कि ये मशीन में पेपर नहीं, ऊपर लिख के भी आ रहा है लोड पेपर, बाकी कोई इशू नहीं, मशीन ओके है। तो इस तरह से आप यूज़ करके आप कुछ भी देखिए बटन दबाइए, काम करेगी मशीन। और इस तरह से आप रिको की मशीन में जो बेसिक मशीनें हैं, इसमें कोड लगा सकते हैं और हटा भी सकते हैं, ठीक है। तो ये फीचर बहुत अच्छा है। आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और रिको के बारे में और जानकारी चाहिए तो दोस्तों इसमें कमेंट करिएगा, क्योंकि मैं रिको की भी मशीनों का वीडियो डाल रहा हूँ। तो आप जैसा भी आपको समझ में आए बताइएगा, ठीक है। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.